ओम शांति। सुनते हैं सिक्सटीन जून 77 के अव्यक्त बाप दादा के मधुर महावाक्य। आज की मुरली में बाबा ने पुरुषार्थ के आधार पर नंबरवार पूज्य बनते हैं कैसे? फिर बाबा ने सभी बच्चों की एक ही पढ़ाई, एक ही लक्ष्य, फिर भी पूजन में अंतर क्यों? फिर माया जीत का अर्थ क्या है? लास्टली बाबा ने परम पूज्य किसे कहेंगे? सुनते हैं 16 जून 77 की मुरली, एक ही पढ़ाई द्वारा। मुरली का टाइटल है एक ही पढ़ाई द्वारा नंबरवार पूज्य पद पाने का गुह्य रहस्य। सृष्टि के आधार मूर्त विश्व परिवर्तक आत्माओं प्रति बाप दादा के उचारे हुए महावाक्य। आज बाप दादा हर आत्मा के पुरुषार्थ करने के क्रम की गति और पुरुषार्थ अनुसार राजपद व पूज्य पद की गति जो कि अति रमणीक और गुह्य वह देख रहे हैं। जैसे पुरुषार्थ में नंबरवार हैं, वैसे ही पद और पूज्य पद में नंबरवार हैं। जो नंबर वन श्रेष्ठ पुरुषार्थी है उन्हीं का राज्य पद और पूज्य पद अति श्रेष्ठ और गुह्य रहस्य से भरा हुआ है। पूज्य तो सब बनते हैं, सृष्टि के लिए सब पुरुषार्थी आत्माएं परम पूज्य हैं। अष्टरत्न है वह 108 की माला है, वह 16,000 की माला है, वह 9 लाख प्रजा पद वाले हैं, लेकिन सभी कोई ना कोई रूप में पूज्य अवश्य बनते हैं। अब तक भी अनेक अनगिनत शालिग्राम बनाकर पूजा करते हैं, लेकिन अनेक शालिग्राम रूप की पूजा और विशेष इष्ट देव के मंदिर के रूप की पूजा, उसमें अंतर कितना होता है उसको जानते हो ना। शालिग्राम रूप में अनेकों की पूजा होती और अष्टदेव के रूप में नामी ग्रामी कोई कोई आत्मा की पूजा होती है। 16,000 की माला भी कभी कभी सुमरण करते, 108 की माला अनेक बार सुमरण करते। और अष्टरत्नों को व अष्टदेवों देवों को व देवियों को बाप के समान सदा अपने दिल में याद रखते हैं। इतना अंतर क्यों हुआ? बाप दादा तो सर्व बच्चों को एक ही पढ़ाई, एक ही लक्ष्य मनुष्य से देवता या विजयी रतन बनने का देते हैं, फिर भी पूजन में इतना अंतर क्यों?
कोई की डबल पूजा अर्थात शालिग्राम रूप में भी और देवी या देवी या देवताओं के रूप में भी, और कोई की सिर्फ शालिग्राम रूप में माला के मणके के रूप में पूजा होती है। इसका भी क्या रहस्य है? अब सुनिए रहस्य। मुख्य कारण है आत्म अभिमानी बनने का लक्ष्य व आत्मिक स्वरूप में स्थित रहने का पुरुषार्थ। हर ब्राह्मण आत्मा जन्म से ही करते हैं। ऐसा कोई भी ब्राह्मण नहीं होगा जो आत्ममानी बनने का पुरुषार्थी ना हो, लेकिन निरंतर आत्म अभिमानी जिससे कर्मेंद्रियों के ऊपर विजय हो जाए, हर एक कर्मेंद्रियां सतो प्रधान स्वच्छ हो जाएं। इस सब्जेक्ट में अर्थात देह के पुराने संस्कार और संबंध से संपूर्ण मर्जीवा हो जाएं, इस पुरुषार्थ में नंबर बनते हैं। कोई पुरुषार्थी की कर्म इंद्रियों पर विजय होती है अर्थात कर्मेंद्रियां जीत बनते हैं, और कोई कोई आंख के धोखे में, मुख द्वारा अनेक रस लेने के धोखे में, इसी प्रकार कोई ना कोई कर्मेंद्रियों के धोखे में आ जाते हैं। हम्म? अर्थात संपूर्ण निर्विकारी सर्व इंद्रिय जीत नहीं बन पाते हैं। हाँ, इसे निरंतर आत्मानी सदा कर्मेंद्रिय जीत। हाँ, तो बाबा ने कहा इसी कारण ऐसे कर्मेंद्रिय पर हार खाने वाले कमजोर पुरुषार्थियों की ऊंचते ऊंच बाप के बच्चे बनने के कारण, ऊंच बाप के संग के कारण, पढ़ाई और पालना के कारण, विश्व के अंदर श्रेष्ठ आत्माएं होने के कारण आत्मा अर्थात शालिग्राम रूप में पूजे जाते हैं। हम्म, लेकिन सर्वकर्मेंद्रिय जीत ना होने के कारण साकार रूप में देवी और देवता के रूप में पूजा नहीं होती। समझा? ये फर्क होगा। बाबा ने आज फर्क बता दिया। संपूर्ण पवित्र ना बनने के कारण संपूर्ण निर्विकारी महिमा योग्य देवी व देवता रूप की पूजा नहीं होती। हम्म, बनेंगे तो होगी। सदा बाप दादा के दिल तख्त नशीन न बनने के कारण वह सदा दिल में एक दिल लेने वाले बाप की याद व सदा दिल पर दिल वाला की याद नहीं रहती। इसलिए भक्त आत्माएं भी अष्टदेव के रूप में दिल में नहीं समाती हैं।
हाँ, निरंतर याद नहीं तो सदा काल का मंदिर रूप में यादगार भी नहीं। वाह वाह वाह, क्या शब्द बाबा मिला रहे हैं, <laughs> वंडरफुल। <laughs> तो फर्क पड़ गया ना। हाँ, निरंतर याद नहीं तो मंदिर का यादगार का मंदिर भी नहीं। सिंगल पूजा और डबल पूजा में कितना अंतर रहा। वह प्रजा का पूजन रूप और वह राज्य पद प्राप्त करने वाले का पूजा का रूप, इसमें भी अंतर है। विशेष देवताओं का हर कर्म का पूजन होता है और कोई कोई देवताओं का रोज पूजन होता है, परंतु हर कर्म में नहीं। कोई कोई का पूजन कभी विशेष निश्चित दिनों पर होता है। इसका भी रहस्य है। अपने आप से पूछो कि हम कौन से पूज्य बनते हैं। अगर कोई भी सब्जेक्ट में विजयी नहीं बने तो जैसे खंडित मूर्ति का पूजन नहीं होता है, पूज्य से साधारण पत्थर बन जाता, कोई मूल्य नहीं रहता है। हम्म, ऐसे अगर कोई भी सब्जेक्ट में संपूर्ण विजयी नहीं बनते तो परम पूज्य नहीं बन सकते। पूज्य बनेंगे और गायन योग्य बनेंगे। गायन योग्य क्यों बनते? क्योंकि बाप के बच्चे बनने के कारण, बाप के साथ साथ पार्ट बजाने के कारण, बाप की महिमा के गुणगान करने के कारण, यथाशक्ति त्याग करने के कारण व यथाशक्ति याद में रहने के कारण बनती है। समझा? और पूजन का रहस्य है। पूजन का क्या रहस्य? एक पवित्रता के कारण पूजा होती है और दूसरा श्रेष्ठ आत्माओं के सर्वशक्तिवान बाप द्वारा जो शक्तियों की धारणा की है, उन शक्तियों के भी भिन्न भिन्न रूप में यादगार के रूप में पूजा होती है। जैसे जिन आत्माओं ने विद्या अर्थात ज्ञान धारण करने की शक्ति संपूर्ण रूप में धारण की है, तो ज्ञान अर्थात नॉलेज की शक्ति का यादगार सरस्वती के रूप में है। संहार करने की शक्ति का यादगार हाँ किस रूप में है? दुर्गा के रूप में है। ज्ञान धन को देने वाली महादानी का, सर्व खजानों के धन, धन को दान देने वाली लक्ष्मी के श्रेष्ठ रूप में पूजे जाते हैं। हर विघ्न पर विजय प्राप्त करने का यादगार विघ्न विनाशक के रूप में हाँ पूजा जाता है। गणेश विघ्न विनाशक है ना। माया जीत अर्थात माया के विकराल रूप को भी सहज और सरल बनाने की शक्ति का पूजन महावीर के रूप में है। महावीर हनुमान, जय श्री राम। क्या, क्या करता बाबा? कहते कितना भी विकराल रूप हो उसको सहज कर देना, माया के विकराल रूप को भी जीतने का यादगार है। तो श्रेष्ठ आत्माओं की हर शक्ति और श्रेष्ठ कर्मों का भी पूजन होता है।
शक्तियों का पूजन हर देवी देवता के रूप, पूजा के रूप में दिखाया हुआ है। तो ऐसे पूज्य जिन्हों के हर श्रेष्ठ कर्म और शक्तियों का पूजन है, उसको कहा जाता है परम पूज्य। हाँ ये हैं असली परम पूज्य, नहीं तो कहीं टाइटल लगा लेते हैं परम पूज्य श्री श्री एक हजार आठ फला फला फला। बाबा कहते परम पूज्य की आज बाबा ने परिभाषा दी। <laughs> तो सदा अपने को संपूर्ण बनाओ, चेक करो कि खंडित मूर्ति हूं व पूज्य मूर्ति हूं। गायन है ना, संपूर्ण निर्विकारी व सोलह कला संपन्न। सिर्फ निर्विकारी बने हो या संपूर्ण निर्विकारी बने हो। हम्म? अखंड योग है वह खंडन होता है, <laughs> अचल है वह हलचल में है। <laughs> हाँ, बाप क्या चाहते हैं? बाप क्या चाहते हैं? हर आत्मा बाप समान संपूर्ण बने। और बच्चे भी चाहते सब हैं, लेकिन करते कोई कोई हैं, इसलिए नंबर बन जाते हैं। अच्छा सुनते तो बहुत हो, सुनना और करना इसको समान बनाओ। समझा क्या करना है, क्या करना है? हाँ, अच्छा, ऐसे परम पूज्य सदा एक बाप को साथ रखने वाले, हर कदम श्रेष्ठ मन के आधार पर चलने वाले, ऐसे सृष्टि के आधार मूर्त विश्व परिवर्तक आत्माओं को बाप दादा का याद प्यार और नमस्ते। तो आज प्यारे बाबा ने कितना सुंदर हम बच्चों को सुनाया कि देखो, जैसी तुम्हारी स्थिति वैसे तुम नंबरवार पूज्य बनते हो। तो सदा के जो पवित्रता की धारणा भी सभी पूरी करते हैं अच्छी तरह से, तो फिर उनका पूजन भी फिर वैसा होता है। हर शक्ति का बाबा ने कहा उसका भी अलग-अलग यादगार बना हुआ है। तो ये बाबा के अनुसार हम अगर अपना चाहते हैं बाप समान ही हमारी पूजा हो, तो फिर बाप समान हमने स्थिति भी बनानी है। और यादगार खास माया जीत माया के विकराल रूप को जीतने का यादगार महावीर, उस नशे में रहें। साथ साथ दुर्गा, दुर्गुणों को विकारों को नष्ट करने वाली का नाम दुर्गा, विघ्न विनाशक, ये सारे टाइटल जो हमारे मिले हुए हैं, कोई भी विघ्न आए घबराना नहीं है, उसमें भी वो टाइटल याद करो, मैं विघ्न विनाशक हूँ। महादानी, ज्ञान धन वाली, देने वाली श्री लक्ष्मी के रूप में, तो ये सब हम अपने टाइटल खूब अच्छी तरह से अनुभव करें। कल तक इसका हर घंटे अभ्यास करें भिन्न भिन्न टाइटल्स का। ओम शांति।
और अब यह एक बहुत अच्छी वीडियो भी ज़रूर देखें।